Hello my dear student, how are you? I think you all are well and safe. I think you all are excited to learning the further video of Abekas. I think it's a very long time. After a long time, I have waited for your videos. So let's get started. आज मैं आपको subtraction के कुछ sums पताऊंगी. ठीक है? जिसमें हम minus करते हैं. मैनस के big B formula का हम use करेंगे. मैनस में हम आज big B formula का use करेंगे. जिसमें हम ये दो formula लेंगे. आज में सिफ़ आपको minus 9 और minus 90 करेंगे. दो formula आपको बताऊंगी. ठीक है? तो के minus 9 कैसे करना है और minus 90 कैसे करना है. तो हम दो formula अच्छे से सीखेंगे. तो आगे के formula आपको बहुत easy लगेंगे करने में जब आपकी इनकी practice अच्छे से हो जाएगी तो आप आगे भी अच्छे से कर सकते हैं और अगर आपको addition के big formula देखने तो आप मेरी पुरानी videos देख सकते हैं उसमें addition की मैंने detail में और shorts में मैंने बहुत अच्छे च्छी videos बनाई हैं जैसे आप easily आप सीख सकते हैं ठीक है तो start करते हैं जल्दी से तो जैसे की minus 9 को हम minus करना है तो कैसे करेंगे ठीक है जैसे हमारा यह house pointer होता है जैसे कि आप जानते हो ठीक है यह tens होता है यह hundred होता है यह था उजन्ट होता है तो यहाँ जब हम one splice पे लेते हैं तो यह तो पूरा 9 हो गया तो अगर हमें minus 9 करना है तो easily split कर दो minus 9 हो गया ठीक है 9 मैंसे 9 गए 0 बचे जैसे कि 9 है इसको पूरे को 9 को minus कर दिया यह 0 हो गया हमारा answer 0 आया ठीक है बट अगर हमें 10 मैंसे minus 9 करना है तो 10 हम कहा लेते हैं आपको पता है यहाँ से लेते हैं तो मैंने 10 यहाँ से लिया अब मुझे क्या करना है minus 9 करना है तो मैं क्या कर सकती हूँ इस तरह से बताया बिना formula के हम नहीं कर सकते हैं तो हमें formula का use करना ही पड़ेगा तो हमने formula का use किया minus 10 plus 1 ये रट लीजी जिसमें 9 का friend 1 होता है जैसा कि मैंने आपको addition में भी बताया था कि 9 का friend 1 होता है तो वही same condition यहाँ पर भी allow होगी कि 9 है 9 का friend 1 होता है बट यहाँ पर जो minus है वहाँ हम sign change कर देंगे जैसे minus 9 है तो यहाँ पर minus 9 है वहाँ पर plus 9 था ठीक है अब जैसे यहाँ पर minus 9 is equal to minus 10 plus 1 है ठीक है तो यहाँ पर sign change हो रहे है number same ही रहेंगे तो आप देखिए और 10 की जगा 10 ही रहेगा सब कुछ same है बस हमें क्या करना है पहले हम 10 add करते थे अब 10 minus करना है और अब 1 plus करेंगे और उसमें हम 1 minus करते थे ठीक है तो अब formula का use करते हैं मैं बताती हूं कैसे करना है तो जैसे कि मैंने यहाँ पर 10 लिया ठीक है तो अब formula का use करिया minus 10 plus 1 तो हम बोलेंगे minus 10 less 10 भी बोल सकते है अब हम माइनस 11 करेंगे, माइनस 11, sorry, अब हम 11 मैंसे माइनस 9 करेंगे, तो पहले जूम करेंगे, 11 लिया हमने अब एकस पर, ठीक है, अब 11 लेने के बाद में हमने माइनस 9 करना है, तो वही सेम फर्मूला यूज करिए, माइनस 10, add 1, मेरा आंसर क्या आया, 2, तो that is 2, got it, अब next sum करते हैं, next sum हमारा है, 12 मैंसे हम माइनस करेंगे, 9, ठीक है, तो फिर सेम फर्मूला यूज करो, less 10, add 1, हमारा आंसर क्या आया, 3, ठीक है, अब next sum यूज करिए, फटा-फट से, 13 मैंस 9 करिए, जूम करिए, ठीक है, अब 13 मैंसे माइनस 9 करेंगे, तो हमने यहाँ पर पहले 13 अब इसमें से हम माइनस 9 करेंगे, तो बताइए, क्या करेंगे, मेरे साथ करिए, अगर आपके पास में अबेकस है, तो अबेकस के साथ करिए, ठीक है, तो हम less 10 किया, और add 1, वही सेम फर्मूला हमने यूज किया, तो हमारा आंसर क्या आया, 4, that is 4, फिर से जूम करिए, less 10, add 1, हमारा आंसर क्या आया, 6, that is 6, अच्छा, एक बाद यहां पर ध्यान देने वाली है, मैंने यहां पर 13 लिया, सारे स्यूकेंस में लिया, 10, 11, 12, 13, 14 नहीं लिया, 15, 16, 17, 18, ऐसा क्यूं किया, यहां पर भी देखिए, मैंने सारे स्यूकेंस में लिया, 100, 110, 120, 130, 140 नहीं है, यहां पर, ऐसा क्यूं, तो इसके लिए अलग फॉर्मूला यूज होगा, जो मैं आपको आगे बताऊंगी, ठीक है, इस फॉर्मूला में हम उसको यूज नहीं कर सकते हैं, उसके लिए हमें अलग फॉर्मूला का यूज करना होता है, तो वो मैं आगे की वीडियो में इसलिए आप कन्फूूज मत होगा, ठीक है, तो हम आगे करते हैं, हमारा नेक्स सम है, वन सिक्स्टीन, तो वन सिक्स्टीन के लिए हमने क्या किया, माइनस नाइन करना है, सेम फॉर्मूला का यूज करेंगे, लेस टैन, एड़ वन, हमारा आंसर क्या आया, सेवन, ठीक है, अब नेक्स करते हैं, फिर से जूम करिए, अब है 17 माइनस 9, सेवन्टीन माइनस 9 करने के लिए, पहले 17 लिया, अब इसमें माइनस 9 करेंगे, लेस टैन, एड़ वन, हमारा आंसर क्या आया, 8, ठीक है, ठीक है, अब नेक्स कोईश्टीन बताइए आप, खुद करके मैं भी करती हूँ, मेरे साथ करिए, 18, 18 लिया हमने, ठीक, अब इसमें हमने माइनस 9 करना है, तो वही सेम फॉर्मूला का यूज करेंगे, लेस टैन, एड़ वन, तैट इस 9, हमारा आसर क्या आया, 9, ठीक है, अब हम 100 प्लेस वाले करेंगे, उनको हम कैसे करेंगे, सेम है, स अब कुछ सेम है, बस आपको क्या करना है, कि जो टैन्स प्लेस पे लिये तो हम 100 प्लेस पे लेंगे, जो 100 है, हमने 100 प्लेस पे लिया, ठीक है, उसके बाद में माइनस 90 करना है, तो सेम फॉर्मूला का यूज करेंगे, लेस 100 एड़ 10, तो लेस 100 किया, एड 10 कर दिया, हमारा लेस किया, और एड 10 किया, सेम फॉर्मूला, ठीक है, तो हमारा अंसर आया, that is 20, अब नेक्स करके देखे मेरे साथ में, अब है हमारा 120, 120 लिया हमने, और हम वही सेम फॉर्मूला का यूज करेंगे, 90 माइनस करने के लिए, लेस 100, एड 10, that is 30, okay, you got it, I think you can understand very well, if you have any problem, then you can ask me in my comment box, okay, तो आईए, नेक्स हम, हम जल्दी-जल्दी करते है, अब हमें करना है, 130 में से 90 माइनस, ठीक है, तो पहले हम 130 लेंगे, और उसमें हम माइनस 90 करेंगे, सेम फॉर्मूला का यूज करेंगे, less 100, add 10, हमारा आंसर क्या आया, 40, you got it, I think you can understand very easily, if you have any problem, so you can comment in my comment box, so, अब हम करते हैं, 150, 150 लिया हमने, अब उसमें से हम माइनस करेंगे, 90, so, less 100, add 10, okay, तो हमारा आंसर क्या आया, that is 60, you got it, अब हम नेक्स जल्दी से, अब हमारा है, 160, ठीक है, अब उसमें हमें क्या करना है, माइनस 90, तो, less 100, add 10, तो हमारा आंसर क्या आया, that is 70, ठीक, फिर से जूम करिए, अब इसके बाद है, 170, 170 लिया, हमने, माइनस 90 करना है, less 100, add 10, that is, काउंट करिए, कितना है, 50, and 3, कितने हो गए, 50 और, 60, 70, 80, कितना हुआ, 80, ठीक है, that is 80, ऐसे आप काउंट करके, इसली, आप लिख सकते हो, और, अबेकस की काउंटिंग, बहुत अच्छे से कर सकते हो, अगर आप डेली-डेली प्रैक्टिस करेंगे, तो आप की जो, काल्कुलेशन है, वो, इंप्रूफ होती चली जाएगी, इसलिए, आप प्रैक्टिस करिए, इसके लिए, प्रैक्टि इस वीडियो को देखेंगे, और प्रैक्टिस करेंगे, तो आपके प्रैक्टिस बहुत अच्छे से होगी, ठीक है, नेक्स करते हैं, 180 लेते हैं, तो 180 लिया, माइनस 90 करेंगे, तो less 100, add 10, हमारा answer के आया, count करिए, सारे बीट्स कितने हो गए, 90, ठीक है, तो इसके लिए, प अच्छे से समझ में नहीं आएंगे, इसलिए आपको प्रैक्टिस की बहुत जादा जादा जरूरत है, ठीक है, तो इसमें जितनी जादा आप प्रैक्टिस करेंगे, उतने अच्छे से आप फॉर्मूला यूज करके, आप जल्दी से जल्दी कैल्कुलेशन कर सकते हैं, आ आप अपनी तरब से कुछ सम्स लिखिए, और फिर आप प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है, बट ये जो फॉर्मूला है, इनी नंबर्स में एपलाई होंगे, क्योंकि हर नंबर के लिए कुछ फॉर्मूलेशन दिये हुए है, जब हम सारे फॉर्मूला सीख जाएंगे, तो इन कुछ भी प्राब्लम आरी है, या कोई डाउट है, तो आप मेरी प्रीविएस वीडियो देखिए, उसमें बहुत अच्छे से डिटेल में दिया हुआ है, वो भी समझेए, और फिर भी आपको कोई प्राब्लम आती है, तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में, प्लीज, प्लीज, बहुत अच्छे से सिखाने की कोशिश करूँगी, जिससे आप और अच्छे से सीख सकें, तो बाइ एंड टेक कियर,